आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत डिप्टी चीफ लेबर कमिश्नर कार्यालय आसनसोल ने ISP के सीएलसी विभाग के सहयोग से गत 13 मार्च 2022 को एचआरडी में Awareness and Sensitization Programme on Rights of Workers under Various Labour Laws नामक कार्यक्रम का आयोजन किया। इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में Assistant Labour Commissioner Central Shri GVN Soma Shekhar, Labour Enforcement Officer Asansol Shrimati Jayati Basu Mallick उपस्थित थीं। उनके साथ CGM P and A Shrimati Sushmita Roy, GM Personnel Works Shri Gautam Bandyopadhyay, GM Personnel CF Shri Sabyasachi Dutta, GM Personnel CLC and HRIS Shri Randeep Banerjee उपस्थित थे। इस दिन ISP के पर्सनल डिपार्टमेंट के अधिकारीगण, यूनियन के प्रतिनिधि एवं ISP के कॉन्ट्रैक्टर्स, वेंडर्स आदि को मिलाकर कुल 50 लोग उपस्थित रहे। सर्वप्रथम श्रीमती रॉय ने फ्लावर बुके देकर अतिथियों का स्वागत किया। तत्पश्चात श्री रणदीप बैनर्जी ने सबका स्वागत करते हुए कार्यक्रम की रूपरेखा पर प्रकाश डाला। Assistant Labour Commissioner Central Shri GVN Somasekhar ने Rights of Workers under Various Labour Laws, Rules and Responsibility of Contractors आदि पर महत्वपूर्ण जानकारी दी। इसके बाद ओपन हाउस डिस्कशन में कॉन्ट्रैक्टर एवं यूनियन प्रतिनिधियों द्वारा पूछे गए सवालों का श्री जीवीएन सोमाशेखर ने सरल शब्दों में समाधान बताया एवं ईज ऑफ बिजनेस को बढ़ावा देने पर जोर दिया। यह कार्यक्रम पूरी तरह सफल रहा।